ग्रहन अक्षत्र तारे उर सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर्में इंदर शास्त्री आज आपको बताने जा रहे हैं देनिक महाभाग इशाली राशिया 27 नवंबर 2018 मंगलवार का दिन है मार्कषी श्रमास के कृष्ण पक्षकी पंचमी तिथी है पुनरवसू नामक नक्षत रहे है और करक राशी में चंदर्मा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल की यदि हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए इस दिन उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई माना जाएगा यदि किसी कारणवस आपको उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है तो गुड़ खा करके उत्तर दिशा की यात्रा कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ मागलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए ग्रह गोचर की अधियाम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरीदेव व्रश्चिक राशी में चंद्रमा करक राशी में, मंगल कुम्ब राशी में, बुद्ध व्रश्चिक राशी में, गुरु भी व्रश्चिक राशी में, शुक्र तुला राशी में, शनी रनु राशी में, राहु करक और केतु मकर राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के अनुसार वरशब मिथुन करक कन्या वरश्चिक कुंभ और मीन इन साथ राशी वालों को किस्मत का भरपूर सांथ मिलने वाला है इन साथ राशी वालों के लिए दिन सबसे सरेष्ट व्यतीत होगा इनको धन लाव होगा, रुका हुआ पैसा, इनको प्राप्त होगा, कारिक्षित्र में इनको बड़ी सोगात मिल सकती है तो मित्रो हमने जो ज्यानवर्धक जानकारी आपको दी है, उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्च कर लिजे, आपको और आपके पूरे परिवार को, साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद